नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में फिर से एक बार स्वागत है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं कुछ ऐसा दिखाने वाला हूँ जो बहुत टाइम पहले बंद हो चुका है परंतों आपकी बुक्स में अभी भी उसका जिकर है और आपको भी भी उसके बारे में पढ़ना पढ़ता है तो दोस्तों उसका नाम है Drum Switch तो आज हम Drum Switch देखने वाले हैं तो दोस्तों वीडियो स्टाट करने से पहले आप सभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और अपने फैंट सर्कल में इसे सेर कर दीजिए क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियो जो की प्रैक्टिकल होती है आपके लिए लाता रहता हूँ और आगे भी लाता हूँ तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो यह जो आप स्क्रिन पर देख रहे हैं इसे ही हम कहते हैं ड्रम स्विच दोस्तो ड्रम स्विच का मेन यूज डेकोरेशन लाइट में किया जाता था जहांपर विवासादियों में हम डेकोरेशन के लिए लाइट लगाते थे जिसे हम आम भासा में लडियां भी कहते हैं उन्हें स्विच करवाने के लिए इस परकार के स्विच का इस्तिमाल किया जाता था इसकी सहायता से हम लडियों को लाइटों को स्विच करवा सकते थे वो भी लाइन वाइज हम इससे स्विच करवा सकते थे तो चलिए इसे समझ लेते हैं तो यह जो आप देख रहे हैं यहाँ पर यह इसका main wire है यह देख लीजिए यहाँ पर हम इसमें main supply जोड़ते हैं दोस्तो यह काफी पुराना हो चुका है इसका परचलन भी बहुत कम हो चुका है तो इसकी जो condition है थोड़ा सा अभी down हो चुकी है पर फिर भी आपको समझ में आ जाएगा तो यहाँ पर हम main connection जोड़ते थे और इसके बाद में यहाँ से हमें तीन circuit मिलते थे तीन circuit का मतलब यह है कि यहाँ पर हमें switch करने के लिए तीन circuit मिलते थे यान कि हम तीन light अलग-अलग इस पर switch करवा सकते हैं देख लीजिए यह जो wire है यहाँ से आते हुए यह जो joint दिख रहे हैं यहाँ पर motor का connection होता था यह देख लीजिए यह motor है और motor पर belt लगा हुआ है और यह इस चकर को घुमाता है और जब यह चकर घुमता है तो यह जो पतियां आपको दिख रही है edge switch काम करती है वो कैसे काम करती है चलिए देखिए तो यह देखिए मैं इस चकर को घुमा रहा हूँ तो आप इसकी position देखिए सबसे पहले एक number पती देखिए उसके बाद में दो number पती और उसके बाद में तीन number यानि कि जब यह घुमता था तो हमें line wise लाइटों की switching मिलती थी यह आप असानी से देख सकते हैं दोस्तों इसके साथ ही आपको एक और सुचना देनी थी सुचना यह है कि मैंने एक और नया channel मनाया है जिस पर हम आपको repairing सिखाऊंगा robotics का course पुरा सिखाऊंगा मतलब कि आपको project मिनाना भी सिखाया जाएगा तो उस channel को भी आप subscribe कर लीजी link आपको description में मिलेगा तो आएए इसके connection के बारे में हम बात कर लेते हैं यह दोनों इसके main connection है जो आपको screen पर दिखाई दे रहे है इसके बाद में यहाँ पर यहाँ पर यह जो wire देख रहे है यह common wire है यहाँ पर हमने common wire जोड़ना है उसके बाद में यह जो आप तीन पत्तियों की wire देख रहे है यहाँ पर हमें switching line-wide switching मिलती है जैसे कि मान लीजी हमने तीन बलब इस पर जोड़े है तो सबसे पहले एक number पत्ति वाला बलब glow होगा क्योंकि सबसे पहले वह पत्ति on होती है उसके बाद में second number वाला switch on होगा और उसके बाद में third number वाला switch on होगा तो इसी तरह से हमें line-wide switching इस switch के जरिये मिलती थी इसे ही हम drum switch कहते हैं दोस्तों आज के जबाने में तो काफ़ी ऐसे electronic circuit आवचके है जिसके माधम से हम असानी से switching कर सकते हैं इतने बड़े ताम जाम की आजकर जरूरत नहीं बढ़ती पर फिर भी हमारे books में ये है RTI की electrician की book में है और इसके बारे में हमें पता भी होना चाहिए तो चलिए ये थी हमारी आज की वीडियो उम्मिद करता हूँ आपको बहुत अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को सेर भी कर दीजिए थैंक यू